Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो आज CW के टीवी शो Gotham Knights का trailer रिवील किया गया और जैसे ही इसका trailer रिवील हुआ गाइज, इसको बहुत ज़्यादा negative reviews मिले। मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ कि CW के जो डीसी शोज़ हैं उनमें अब मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं रह गया है सुपरमैन एंड लुइस को छोड़कर। वजह यह है कि बिल्कुल कहें तो एक तरीके से खींचा जाता है इनकी स्टोरीज़ को, कोई सेंस नहीं बनाता है और वी एफ एक्स सी जी आई तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि बजट की कमी की वजह से ही ऐसा हो रहा है, क्योंकि फ्लैश के फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और जो सीजन्स थे उनका भी बजट कुछ ज़्यादा नहीं था, लेकिन स्टोरी अच्छी थी तो वो अच्छे लगते थे। लेकिन उसके बाद से लगातार CW के शोज़ की क्वालिटी गिरती जा रही है। तो Gotham Knights का trailer रिवील किया गया, बहुत ज़्यादा negative reviews मिले। तो इस वीडियो में हम लोग इसी का breakdown करेंगे। सबसे पहले गाइज मैं आपको बता दूं, ये जो टीवी शो है ये कॉमिक बुक एक्यूरेट नहीं है। कॉमिक बुक के कैरेक्टर्स इसमें अपीयर तो हो रहे हैं, लेकिन किसी कॉमिक बुक की स्टोरी को फॉलो नहीं किया जा रहा है। प्लस बहुत से नए कैरेक्टर्स भी इसमें इंट्रोड्यूस किए जा रहे हैं। तो trailer जब शुरू होता है तो हम लोग देखते हैं टर्नर हेस को। ये ब्रूस वेन का एडॉप्टेड सन है। ये एक नया कैरेक्टर है जो इस शो के लिए बनाया गया है। ये कॉमिक बुक में अपीयर नहीं हुआ आज तक। और यहीं पे मुझे सबसे पहले प्रॉब्लम हुई इस trailer से। अगर आप ब्रूस वेन के बेटे को ही दिखाना चाहते हैं तो आप उसके बायोलॉजिकल जो सन है डेमियन वेन उसको दिखा दीजिए, या एडॉप्टेड सन को दिखाना है तो आप डिक ग्रेसन को दिखा दीजिए, जेसन टॉड को दिखा दीजिए। लेकिन तब भी इन्होंने नया कैरेक्टर क्रिएट किया है इस टीवी शो के लिए, टर्नर हेस। टर्नर हेस को पता चलता है कि ब्रूस वेन जो है वो मारा गया है और ये खबर उसको देता है हार्वी डेंट। अब हार्वी डेंट का नाम सुन के आप लोग खुश मत हो जाइएगा कि टू फेस भी हमको नज़र आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये बात क्लियर कर दी गई है शो के मेकर्स के द्वारा पहले ही कि टू फेस इसमें नज़र नहीं आएगा। हार्वी डेंट तो अपीयर होगा, लेकिन वो केवल एक डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी की तरह काम करेगा, वो टू फेस इसमें नहीं बनेगा। तो वो टर्नर से बताता है कि तुम्हारे फादर मारे गए हैं और क्या तुम्हें पता था कि वो बैटमैन है? तो टर्नर को ये बात नहीं पता थी। फिर हम ये देखते हैं कि एक डेड बॉडी दिखाई जा रही है जो बैटमैन की डेड बॉडी है, लेकिन <laughs> इसको देखिए ज़रा आप, कोट पैंट पहना हुआ है, खाली मुंह पे मास्क लगा हुआ है बैटमैन का, वो भी ढंग का मास्क भी नहीं है। तो ये हमको दिखाया जा रहा है कि बैटमैन मर चुका है, यानी इस टीवी शो की स्टार्टिंग में ही बैटमैन मर जाएगा। फिर हम देखते हैं कि टर्नर को स्कूल में बुली किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। लोग कह रहे हैं कि तुम्हारे फादर तो बैटमैन थे, तुम बहुत अमीर हो, ये है वो है, सारी प्रॉपर्टी तुम्हारी। फिर लोग रो रहे हैं, श्रद्धांजलि दे रहे हैं बैटमैन को कि गॉथम की रक्षा कौन करेगा, बैटमैन तो मर चुका है। यहाँ पे हमें कैरी कैली का कैरेक्टर भी दिखाया जाता है। आगे सस्पेक्ट हमको दिखाए गए हैं जिन पे शक है बैटमैन के कत्ल का। तो सबसे पहले हमको हार्पर रो दिखाया जा रहा है जिसके ऊपर शक है। फिर हमको डुएला दिखाई जा रही है, डुएला डेंट। ये दरअसल हार्वी डेंट की डॉटर है, लेकिन कॉमिक बुक में ये जोकर की डॉटर है। कुछ कॉमिक बुक के वर्जन में बायोलॉजिकल डॉटर है ये, और कुछ में खाली इसको एक टाइटल मिला है कि ये जोकर की डॉटर है। हो सकता है इस शो में ये थोड़ा सा ट्रायंगल बनाने की कोशिश करें कि ये हार्वी डेंट की डॉटर है कि जोकर की डॉटर है। और तीसरे शख्स पे जो शक है वो है हार्पर रो की बहन कैली रो, और इन तीनों पे शक है कि इन्होंने शायद बैटमैन को मारा है। और जोकर का कार्ड भी दिखाया जा रहा है, जो मैंने डुएला वाला आपको बताया था ना, डुएला डेंट, शायद यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाने की कोशिश की जाए कि ये हार्वी डेंट की बेटी है या जोकर की बेटी है। फिर इसका थोड़ा सा आपको ग्लिम्स भी दिखाया जाएगा कि डुएला थोड़ी सी पागल है और जोकर टाइप की हरकतें कर रही है। फिर मेन जो ट्विस्ट है गाइस वो इन्होंने trailer में ही दिखा दिया है। टर्नर पे ये इल्ज़ाम लगा है कि इसी ने अपने फादर को मारा है प्रॉपर्टी के लालच में। फिर टर्नर को भी इन तीनों के साथ जेल में बंद कर दिया जाता है और यही बनेंगे अब Gotham Knights, यानी गॉथम की रक्षा करेंगे ये लोग। फिर हमें कैरी कैली का कैरेक्टर दिखाया जाता है जो रॉबिन है, और इससे पता होता है कि ब्रूस वेन ही बैटमैन है। और ये जो पहने हुई है ये दरअसल इसकी कॉस्ट्यूम है। आगे दिखाए जाते हैं इसके गॉगल्स, बिल्कुल चीप ड्रेस लग रही है। मैं जानता हूँ आप लोग फिर कहेंगे कि भाई बजट कम होता है, इतनी अच्छी कॉस्ट्यूम नहीं बना सकते, लेकिन इससे अच्छी तो बना ही जा सकती है। इतना भी कम बजट नहीं है कि बस खाली कुछ भी पहना दो आप कहो कि ये कॉस्ट्यूम है। फिर यहाँ पे टर्नर है, वो शायद स्टेफनी के साथ है और इन लोगों को बैट केव का पता चल चुका है। और यहाँ पे मास्क भी रखा है बैटमैन का। और फिर हमको बैटरैंग दिखाया जाता है, ये बैटमैन का बैटरैंग है जिसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और फिर गाइज यहीं पे इस trailer का एंड हो जाता है। बिलो एवरेज trailer पर्सनली मुझे लगा, और CW का शो है तो मुझे कोई भी इंटरेस्ट इसमें नहीं है इसको देखने में, लेकिन गाइज तब भी इतना ज़्यादा हेट इसको मिल रहा है तो मैं इसका एक एपिसोड तो एटलीस्ट देखूंगा। अगर मुझे पसंद आया तो मैं आगे देखूंगा, वरना मैं इसको नहीं देखूंगा। और CW शो एक तरीके से बदनाम भी है। CW पे कोई सुपर हीरो का शो आ रहा है तो लोग पहले ही एजम्पशन कर लेते हैं कि चीप कॉस्ट्यूम होगी, बेकार स्टोरी होगी, बीस बीस बाईस बाईस पच्चीस पच्चीस फर्जी के एपिसोड्स होंगे। तो ये जो टीवी शो है ये आने से पहले एक तरीके से फ्लॉप हो चुका है, यही कहना सही रहेगा। कुछ लोग क्वेश्चन पूछेंगे यार कि डेविड ज़ेस्लव ने इसको कैंसिल क्यों नहीं कर दिया बाकी CW शोज़ की तरह, वो इसलिए क्योंकि डेविड ज़ेस्लव के टेक ओवर करने से पहले ही इसकी फिल्मिंग कंप्लीट हो चुकी थी। लेकिन अब मुझे नहीं लगता इसका सीजन टू आएगा। आपको क्या लगा इस trailer के बारे में, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और डीसी अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.